आईए जानते हैं सिर्फ 10 रुपे में बनाए ये मेकप स्प्रे और पसीने में भी नहीं हटेगा आपका मेकप नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है पूर्वी ब्यूटी एंड फैशन में यहां दोस्तों लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल जाएंगे दोस्तों गर्मियों का मौसम आ चुका है इस मौसम में महिलाओं को अगर किसी चीज से सबसे जादा दिक्कत होती है तो वो है पसीने के चलते मेकप ना करने की सही बात है कि सर्दियों की तुलना में गर्मियों के मौसम में चहरे पर अधिक निखार आता है लेकिन पसीने के चलते मेकप खराब होना भी आम बात है कुछ लड़किया इस डर से मेकप नहीं करती कि पसीने से वो खराब हो जाएगा जबकि ऑफिस जाना हो या फिर किसी पार्टी इवेंट में जाना हो तो चहरे पर मेकवर करना जरूरी हो जाता है लेकिन पसीने के चलते कुछ समय बाद मेकप उतरना शुरू हो जाता है इसे जादा देर तक टिका रखने के लिए लड़किया मेकप स्प्रे का इस्तिमाल करती है लेकिन बाजार में मिलने वाला मेकप स्प्रे क्यामिकल से भरपूर होता है इसलिए आज हम आपको घर पर ही मेकप स्प्रे बनाने का बेस्ट तरीका बताने जा रहे हैं आईए जानते हैं कैसे बनता है मेकप का ये spray इसके इसके लिए आपको चाहिए दो बूंद नारियल का टेल एक spray बोतल, medium साइज के दो चमच वेज़ेटेबल ग्लीसरीन medium साइज के 9 चमच गुलाब-जल medium साइज के 2 चमच विच हेजल तेल और medium size के 4 चमच पानी spray बनाने के लिए आप सबसे पहले एक बोतल लें उसमें glycerine, गुलाब जल और witch hazel को डाल कर अच्छी तरह मिला लें अब इसमें पानी डालें और अच्छी तरह से mix करें तेल इसमें mix हो जाए तब नारियल के तेल को भी इसमें डाल दें आप देखेंगे कि आपका make-up spray बन कर तयार हो गया है जब भी आप कहीं जाने के लिए make-up करें उसके बाद इसे अपने चेहरे पर छिड़क कर सूखने दे इसकी सबसे ची खासियत यह है कि ये spray से किसी तरह का नुकसान नहीं होता और make-up भी अपनी जगे टिका रहता है इस बात का ध्यान रखें कि जरूरत से ज़्यादा make-up spray ना करें नहीं तो चेहरे पर make-up के धब्बे भी बन सकते हैं इन बातों का जरूर ध्यान रखें कि गर्मियों के मौसम में make-up करते वक्त आपके सारे products waterproof हो अगर आप अपने lips को highlight कर रहे हैं तो आखों के make-up को हलका रखें make-up हटाने के लिए चेहरे पर cotton की साथ moisturizer का इस्तमाल करें अगर आप चेहरे पर foundation लगा रही हैं तो उसके बाद हलका powder लगाना ना भूलें अतरिक्त make-up हटाने के लिए blotting paper साथ रखें oil free foundation का इस्तमाल करें और रात को सोने से पहले चेहरा अच्छी तरह से साफ करके make-up उतारना ना भूलें आखों के लिए खास तोर पर alcohol free make-up remover का इस्तमाल करें तो दोस्तों ये थी जानकारी जो जुड़ी थी make-up spray के साथ अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए देखते रहिए पूर्वी beauty and fashion